हाय फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ नए तरीके से मोमो, जो खाने में बहुत ज़्यादा testy है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो शुरू करती हूँ मैं बनाना। तो यहाँ मैंने पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, गाजर, एक इंच अदरक का टुकड़ा और प्याज सबको मैंने अच्छे से धो लिया है। अब मैं इसे यहाँ पर मैंने ये कद्दूकस कर लिया है। इसमें मैंने एक चम्मच घी डाला है। घी है जो जम गया है। और स्वाद अनुसार मैंने यहाँ नमक डाला है और इसे हम अच्छे से मसल मसल कर मिला लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे मिला लिया है, तो अब हम इसे रख देते हैं। इधर मैंने एक कप मैदा लिया है, स्वाद अनुसार मैंने यहाँ नमक डाला है, एक चम्मच मैंने यहाँ तेल डाला है और अच्छे से हम मैदे में मिला लेते हैं। तो थोड़ा थोड़ा हम पानी डालकर इसे बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने डो को तैयार कर लिया, इसे पाँच मिनट के लिए हम रख देते हैं। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गया है, मैदा भी हमारा सेट हो गया है। तब हम इसमें थोड़ा सा सूखा मैदा डालेंगे। और छोटे छोटे हम बॉल्स तैयार कर लेते हैं तोड़कर। इस तरह से आप एक बार में तीन चार या तो तैयार कर ले, या तो एक एक करके तैयार करें और बेलते जाए, जो आपको आसान लगे। तो यहाँ पर मैंने तीन चार तैयार कर लिया है और एक मैं बड़ा सा साइज़ का गोला बना लेती हूँ। इससे आप एक बार में तीन चार पूरी आप तैयार कर सकते हैं। तो छोटे छोटे पहले हम बेल लेते हैं, बिल्कुल पतला पतला। ये बेल लेते हैं इसको भी रोटी के साइज़ का और इसे हम गिलास से काट लेते हैं। तो जो आपको आसान लगे उस तरह से आप पूरी बेले मोमो का। और इसी तरह से हम सारे पूरी तैयार कर लिए हैं। अब हम इसमें से एक उठाएँगे और इसमें हम मिश्रण को एक चम्मच डालेंगे और चारों तरफ़ इस तरह से घुमाते हुए हम इसे फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। तो हमारा मोमो का पोटली तैयार हो गया है और जो बीच में बच गया है उसे आप इस तरह से दाब दें। और इसी तरह से हम सारे मोमो को तैयार कर लेते हैं। ये आसानी से बन जाता है। अगर आपको नहीं आता है तो आप मार्केट से भी मोमो का शेप मिलता है, वो आप लाकर बना सकते हैं मोमो। लेकिन एक बार इस तरह से बनाकर ट्राई करें, बन जाएगा आसानी से। तो मैंने सारे मोमो इधर तैयार कर लिया है।
अब हम मोमो को स्टीम करेंगे। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में रखा है और ये गिलास मैंने इसमें पानी डाला है और ये मैंने गेहूँ चलने वाला चलनी है, वो मैंने रखा है। और इसे पाँच मिनट के मैं ढक्कन से ढक देती हूँ। तो पानी हमारा गर्म हो गया है। तब हम जाली पर रखने के लिए ये पत्ता गोभी का जो फ्रंट पर जो ख़राब पत्ते होते हैं, उसको मैंने अच्छे से धो लिया है और इस तरह जाली पर मैंने फैला दिया है। इससे मोमो है जो बहुत ही अच्छा से स्टीम होता है। तो हम एक एक करके सारे मोमो को रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे मोमो को रख दिए हैं। पंद्रह मिनट के लिए मैं ढक्कन से इसे ढक देती हूँ। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो गया है और मोमो भी हमारा पक गया है। तब मैं इसे ठंडा हो जाने के बाद इसे एक प्लेट में मैं निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने प्लेट में निकाल लिया है। आप इसे टमाटर सॉस के साथ भी खा सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा testy है। तो यहाँ मैंने फ्राई पैन रखा है। दो चम्मच मैंने यहाँ तेल डाला है और इसमें मैंने दरदरा अदरक लहसुन कूटा हुआ डाला है। इसके जगह आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने बारीक कटा हुआ सारे सब्जियों को डाली हूँ। यहाँ पर पत्ता गोभी, गाजर और यहाँ पर हरा प्याज मैंने डाली है। दो मिनट तक मैं इसे भून लेती हूँ। अगर आपके पास हरा प्याज नहीं तो उसके जगह आप यहाँ ये सिंपल प्याज भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच मैंने यहाँ गोलकी जीरा का पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने स्वाद अनुसार नमक डाला है और इसे दो मिनट तक भून लेती हूँ। तो यहाँ पर दो मिनट हो गया है तो इसमें हम एक चम्मच सॉस डालेंगे। यहाँ पर मैंने सोया सॉस डाला है और चार चम्मच हम इसमें ये टमाटर सॉस डाल रहे हैं। और इसमें हमने ग्रीन चिली सॉस डाला है। अगर आपके पास ग्रीन चिली सॉस नहीं है तो इसके जगह आप रेड चिली सॉस भी डाल सकते हैं। और इसे हम इस तरह से मिला लेते हैं एक मिनट के लिए। तो यह अब हो गया है। अब मैं इसमें एक एक करके मोमो को डाल देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारे मोमो को डाल दिया और इसे इस तरह से मिला ले और इसे गरम गरम सर्व करें। ये खाने में बहुत ज़्यादा testy है। एक मेरे तरीके से एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर।